जापान में G7 और क्वाड देशों की बैठक से तिल मिलाए चीन को अमेरिका ने पुछकारने की कोशिश की है अमेरिकी राश्र पती ने किस मई को G7 के मंच से कहा है कि वो चीन के साथ बैतर संबंद चाहते हैं बीते कुछ महिनों में दोनों देशों के बीच खासा तनाव दिख रहा है जो नहीं होना चाहिए था गौर तलब है कि अक्टूबर 2022 में G20 की बैठक के दोरान दोनों नेताओं ने मुलाखात की थी हाला कि तब भी ताइवान मुद्य को लेकर अमेरिका और चीन के बीच सनातनी थी लेकिन फरवरी के महिने जाजूसी गोबारे वाले वाकिये ने सब कुछ खराप कर दिया दोनों देशों के संबंद काफी तनाव पूर हो गए यहां तक कि अमेरिका के विदेश मंतरी एंटनी ब्लिंकेन को अपना चीन दोरा रद करना पड़ा था आपको मालूम हो कि अमेरिका के प्रभुत वाला G7 दुनिया के शीड सर्थ विवस्थाओं का संगठन है इसमें चीन और भारत शामिल नहीं है पहले यह संगठन G8 कहलाता था लेकिन रूस ने साल 2017 में खुद को इस संगठन से अलग कर लिया हाला कि इस बार भारतिया प्रधान मंतरी बतोर अधिती G7 की बैटक में शामिल हुए लेकिन चीन के राश रुपती को बुलावा नहीं भेजा गया इसके पीछे वज़े है जापान और चीन के बीच चल रही अनबन हाला कि बाइडन अब चीन के साथ बहतर संबंधों पर जोर दे रहे हैं बाली सम्मेलन के बाद दोनों देशों ने ओपन हाट लाइन की जरूरत बताई थी लेकिन चीन की चाल बाजी ने अमेरिका के साथ संबंधों को बिगार दिया हाला कि बाइडन ने उमीद जताई है कि दोनों देशों के बीच जल्दी ही हालात पहले जैसे सामान हो जाएंगे बाइडन ने कहा है कि वो चीन से अलग होने के बारे में नहीं सोच रहे चीन के साथ संबंधों को जोखिम मोक्त और विविदता पूल बनाना चाहते हैं वो जल्दी दोनों देशों के बीच बड़ी तलिखियां कम होंगी और संबंध फिर से पट्री पर आ जाएंगे बले ही बाइडन दुनिया के सामने चीन के साथ बैतर संबंधों की दुहाई दे रहे हों लेकिन हकीकत तो यह है कि चीन और अमेरिका के संबंध मौझूदा दौर में पट्री पर आना संभव ही नहीं क्योंकि चीन भी आर्थिक महाशक्ती बनने की दौड में अमेरिकी वर्चसु को जब तब चुनोती देता रहता है साथ ही अमेरिका के मित्र देशों से उसके साथ संबंध बहतर नहीं है ये वज़े दोनों देशों के बहतर संबंध की रहा में रोडा है अंतर राश्ट्री मामलो के जानकार ये पुष्टी करते हैं कि निकट भविश में ऐसा होने की गुणजाश कम ही नजर आती है इसके पीछे इंडो पैसिफिक में चीन की विस्तारवादी नीती जिम्मेदार है जब तक चीन अपनी स्नीती पर गायम है दोनों देशों के बीश चक्राव होते रहेंगे इसके लावाद ताइवान का मसला जब तक शान्त नहीं हो जाता अमेरिका और चीन के बीश संबंध बहतर नहीं हो सकते